सर्दार परटल इस प्रतीमा इस प्रतीमा के अंदर क्या क्या दिखाया गया है हम आपको विश्थार से बताएंगे आप देख सकते हो यहाँ पर किस तरह की मजबूती से बनाया गया है अंदर का जो स्केलेटन बनाया गया है जो धाचा बनाया गया है उसे आप देख सकते हो इस तरह से मजबूत लोहे से बनाया गया या प्रतीमा का अंदर का धाचा यह काम बाकी रह गया ऐसा नहीं है लेकिन हमारे देखने के लिए ही बनाया गया है इतना भाग ताकि हम देख सके कितनी मजबूती से बनाया गया है मतलब यह नहीं के प्रतिमा अदूरी है और इधर हम देख सकते हैं यहाँ पे सब जाली के पास में देखें यहाँ से सब कुछ उपर से दिख सकता है जैसे की यह परवत माला है दो परवत माला है विंद्याचल और कुछ साथ पुड़ा ऐसा कुछ परवत माला का नाम है पहले के हम आपको ज़्यादा दिखाए यह बहेंजी एक कमेंटरी देने वाली है वो कमेंटरी में हम सब कुछ वीवरंड से सुनेंगे उसे ध्यान से देखना ताकि आपको पता चले क्या-क्या यहाँ पे विस्तार से बताया गया है यह थोड़ा बाहर का नजारा है इसके ब जैकेट के दूसरे और तिस्रे बतन के बीच अभी हम खर है बीच में यह बदन बंदी है वहाँ पर से सेकंड नंबर का बदन देख सकते हो राउंसे और जाली के बाहर सोटनर पर अथी सॉल भी देख सकते हो दूंकरा बाहर का आवरान पेरों से लेके संदक पूरा ब्रॉ सब्सक्राइब पर निर्मार किया है और उसके साथ उनका प्रोजिक का नर्मडन अरिफटेयम बनवाने का एंपनेश के लिए लेकिन वहाँ सी अलनी कंपनी के वरकर्स जाते हैं मैंटेनस के लिए दुसरा कोई भी वहाँ नहीं नहीं जा सकता है परवट माला के बीच में है रार्मदा नडी और उसके बनाए गये है सरदा सरवट्यम जो सरदा वलबाई पटिल का सुबन था यहां से हमने बेहन जी की कमेंटरी सुनी वहां तक पहुचने के लिए हमें सबसे पहले यहां से पास होना है यह एक बहुत ही अच्छा सुन्दर फुवारा है और उसके बाद हमें एक सेक्यूरिटी पास से गुजरना पड़ता है यहां पर किसी भी धातुप की चीजे लाना मना है जैसी कि चाको या कुछ भी हो जाए आपके पास अगर हो सबजी काटने के लिए भी अगर लाए हो आप या सलाट बनाने के लिए या पिकनिक के लिए आप कुछ भी सामान के लिए तो उसको बाहर छोड़ के आना पड़ेगा महत तो पूर्ण बात यह है कि आप प्लास्टिक की बॉटल अंदर नहीं ला सकते आपके पास अगर स्टील की बॉटल हो तो आप कैरी कर सकते हो वरना अंदर से आपको खाने पीने के लिए सामान मिल जाता है अभी हम यहां से जो जा रहे है यह जो पाग है यहां पे आपको चलना नहीं पड़ता इसको आइसकेलेटर से हम यहां से हमारी जगा पर जहां हमें Statue of Unity के पास में पेरो तक पहुँचना है वहां तक हम आराम से पहुँच जाएंगे यह जो रस्ता है बहुत ही स्मूथ रस्ता इसके उपर खड़े रहे कर हम लंबा अंतर कार्ट सकते है और वहां तक पहुँच सकते हैं जिसको चलने में तकलिफ है और दूसरा रस्ता भी है अगर हम चलके जाना चाते और यहां से लेफ्ट साइड से एक रस्ता है जहां से हम चलकर भी जा सकते हैं बहुत ही अच्छी तरह से आपर चलते वक्त अच्छे से ध्यान रखे और आपके सूस की रसी खुलना जाए उसका भी ध्यान रखे यहाँ पे उतरते वक्त अगर आपके सूस की रसी फस गई हो तो आप गिर भी सकते हो आपको चोट भी आ सकती है अभी हम पहुँचने वाले स्टेच्य ओफ यूनिडी के पैरों के पास बस हम पहुँच गए यह स्टेच्य ओफ यूनिडी का पैर है वहीं से हमको थोड़ा आगे उपसे स्टेप्स चड़के जाना पड़ेगा अभी हम पहुँचने वाले देखिए तो इस तरह से यहाँ पे बहुत अच्छा गार्डन भी बनाया गया है लेकिन हमें गार्डन को देख कर आगे बढ़ना पड़ेगा क्योंकि हमारा लक्ष है सरदार जी के रदई के हार्ट के पास पहुँचना है वहाँ के लिए एक अलग से टिकट लगता है टिकट लेकर के हम उपर तक जा सकते हैं और यहाँ से वापस एसकेलेटर यहाँ से हमें जाना पड़ता है इस तरह से जाएंगे यहाँ पर वापस ध्यान रखना बच्चों को सरारत नहीं करना देनी है हमारा बच्चा थोड़ा सरारती है और यहाँ से दिखता है यह देखे यहाँ पर मगरमच भी दिखता है यह पास में ये नीचे मगरमच था हमने जहां से देखा था लेकिन वीडियो में अभी नहीं है हमारे पास इस तरह से हम पिलकुल पहुँचने वाले हैं स्टेच उफ यूनिटी के पास ये पूरा एसकेलेटर खतम हो जाएगा यहां से पूरी परवत मला यहां से भी देख सकते हैं हम यहां से भी ले सकते हो यहां पर कच बच्चे उपर चड़ जाते हैं यहां पर उपर चड़ने की सकत मनाई है नीचे से आप छूँ सकते हो यह सरारती पच्चा आगया देखो इसको थोड़ा संबालना पड़ेगा यह पूरा मेटल का है देखिए यह अकसा वो से बनाया गया यहां मूर्ती देख सकते हो इतना बड़ा एक इंसान के देखिए मेरा ये द्रश्य है मेरे से कितना बड़ा साइज में है इस तरह का तो पैर ही है सरदार जी का और बहुत ही मज़ूर एक एक चीज बारी की से बनाई गई है सैंडल का जो ये पट्टी है च सरदार जी के माथे तक हम देख भी नहीं सकते गगन चुम भी ये जो प्रतिमा है देखिए किस तरह की ये प्रतिमा देखते ही हमें पता चलता है इनका भव्यश्वरूप को